Good morning everyone, welcome to our online classes in DSR Public School. हमारे डीएसआर पब्लिक स्कूल के ऑनलाइन क्लासेस में आपका स्वागत है। आई होप कि आप लोग हम लोगों के वीडियोस को देख रहे होंगे, पढ़ रहे होंगे, हम लोग जो होमवर्क दे रहे हैं उसको आप लोग याद भी कर रहे होंगे। तो आइए आज हम फिर से आपके सामने क्लास U.K.G की इन्वायरमेंटल स्टडी की बुक लेकर आए हैं। तो इन्वायरमेंटल स्टडी का हिंदी होता है पर्यावरण अध्ययन, जो हम आप लोगों को पहले भी बता चुके हैं, फिर भी बता रहे हैं। आइए देखते हैं कि हमें इसमें कौन सा चैप्टर पढ़ना है। हाँ, हमने उसमें उस दिन यूनिट फोर का लेसन एक पढ़ा दिया था, जिसमें मैंने भोजन की ज़रूरत बताई थी कि हमें भोजन क्यों करना चाहिए, कैसा भोजन करना चाहिए और कितना ग्लास पानी पीना चाहिए। तो भोजन हम लोगों को जीवित रहने के लिए करना चाहिए, तो हमने आपको बताया ही है। इसमें कुछ मिल्क प्रोडक्ट भी आपको बताए थे, जो दूध से जो चीज़ें बनती हैं। फिर यहाँ ये भी बताया था कि हमें एक दिन में आठ से दस गिलास पानी पीना चाहिए। इसमें क्वेश्चन आंसर्स तो नहीं दिया है, लेकिन हम खुद से क्वेश्चन आंसर्स बनाए हैं जिसको हम आप लोगों को लिखवाना चाहते हैं। तो आप लोग फटाफट अपनी पेंसिल, कॉपी, रबड़, शार्पनर सब लेकर स्टार्ट हो जाइए। चलिए डालिए अपने कॉपी में लेसन एट E V S डालकर। देखिए हमने कुछ क्वेश्चंस बनाए हैं, उसको आप लोग अपने कॉपी पे नोट कर लीजिए। देखिए हमने फर्स्ट क्वेश्चन लिखा है कि आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दो। पहला क्वेश्चन है कि why do we need food, हम लोग भोजन क्यों करते हैं या भोजन हम लोगों को क्यों ज़रूरी है। तो आंसर है we need food to stay live, हम लोग भोजन जीवित रहने के लिए करते हैं। हम हो या मनुष्य, पेड़ पौधे हो, पशु पक्षी हो, सबको भोजन की ज़रूरत होती है। तो भोजन हम लोग इसलिए करते हैं ताकि हम लोग जीवित रह सकें। दूसरा, write five milk product name, पांच दूध से बने हुए चीज़ों का नाम लिखना है। देखिए हमने लिखा है यहाँ पर बटर, बटर मिस होता है मक्खन, आप लोग जानते होंगे कि मक्खन जो है वो दूध से ही बनता है। फिर ये घी, घी भी है जो दूध से बनता है। टी मिस चाय भी जो दूध से ही बनता है, आप लोगों के घर पर भी बनता होगा। कर्ड यानी दही, दही भी जो है वो दूध से ही बनता है। और ये कॉफ़ी, कॉफ़ी भी हम लोग दूध से ही बनाते हैं। तो ये सब ऐसे ऐसे चीज़ें हैं जो हम लोग दूध से बनाते हैं, यानी मिल्क प्रोडक्ट दूध से बनाए जाते हैं। इसको आप लोग इसको याद कर लीजिएगा, जो हम लिखवा रहे हैं क्वेश्चन आंसर, आप लोग उसको याद कर लीजिएगा, अपने कॉपी पर नोट करते जाइएगा। फिर तीसरा है कि how much water we should drink every day, हम लोगों को एक दिन में कितना गिलास पानी पीना चाहिए, एक दिन में कितना गिलास पानी पीना चाहिए। देखिए आंसर है कि we should drink every day eight to ten glasses of water, हमको एक दिन में आठ से दस गिलास पानी पीना चाहिए। पानी पीने से हम लोग स्वस्थ रहते हैं।
तो ये हमारे लेसन एट का क्वेश्चन आंसर था, जिसको आप लोग अपने कॉपी पर नोट कर लीजिएगा और जो भी लिखिएगा अपने कॉपी पर साफ साफ लिखिएगा और अच्छे अच्छे राइटिंग में लिखिएगा, ताकि आप उसको आप लोग देखें या आपके टीचर्स देखें या आपके गार्जियंस देखें तो उन लोगों को बात समझ में आए कि आप वो क्या लिखे हैं। और रोज़ आप लोग अपने घर पे एक पेज हिंदी और एक पेज इंग्लिश रीडिंग कीजिए, ताकि आप लोगों की रीडिंग जो है अच्छी हो जाए और आप लोगों को क्वेश्चन आंसर याद करने में कोई प्रॉब्लम ना आए। तो ये हमारे ई का लेसन एट का कुछ क्वेश्चन आंसर था, जिसको मैं आशा करती हूँ कि आप लोगों ने लिखा होगा और इसको आप लोग याद कर लीजिएगा। यही आप लोगों का होमवर्क रहेगा। और इसके साथ साथ ई का जो बुक है उसके पहले के भी सब चैप्टर्स को, सब मीनिंग्स को याद करते रहिए, ताकि आप लोग कुछ भूले ना। तो ये हमारा ई का लेसन एट का क्वेश्चन था, आप लोग इसको याद कर लीजिएगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में अगले चैप्टर के साथ। Okay, thanks.